नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारा एक विशेष टॉपिक है जिसको हमने बहुत ही गंभीरता से लिया है, जिसका नाम है कैल्शियम की कमी। हर व्यक्ति को कैल्शियम की कमी होती जाती है जैसे जैसे उसकी एज बढ़ती जाती है। जैसा कि आपको पता है कि प्रेग्नेंट फीमेल को, फीडिंग कराने वाली फीमेल को और वृद्धावस्था में इसकी कमी बहुत ज़्यादा देखी जाती है। सबसे पहले हम ये चर्चा करते हैं कि ये कैल्शियम की कमी होती क्यों है। क्योंकि कैल्शियम की कमी होने का मुख्य कारण है अनियमित दिनचर्या, खाने में पोषक तत्वों की कमी, डाइट का प्रॉपर ना मैनेज होना, बैलेंस डाइट ना लेना और समय समय पर जांच ना कराना। समय समय पर यदि कैल्शियम की जांच कराते हैं तो आपको पता जा, चल जाता है कि हमारा कैल्शियम लेवल कम है, तो हम इस पर ध्यान दे सकते हैं। लेकिन लोग इसको गंभीरता से नहीं लेते और जब बहुत ज़्यादा गंभीर समस्याएं आ जाती हैं इसके बाद इस पर ध्यान देते हैं, जबकि ये बहुत ही इसको मैनेज करना बहुत कठिन हो जाता है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि प्रेग्नेंट फीमेल में, फीडिंग कराने वाली महिलाओं में और वृद्धावस्था में इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो वृद्धावस्था में तो चूँकि ये कैल्शियम बॉडी में बनना बंद हो जाता है या बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। प्रेग्नेंट फीमेल में कमी होने का कारण ये है कि महिला को कैल्शियम की ज़रूरत होती है और उसके बच्चे को भी ज़रूरत होती है, तो इसलिए लगभग डबल कैल्शियम की आवश्यकता होती है। फीडिंग कराती समय भी ऐसा ही होता है कि वो, वो उसको बच्चे को मिल्क चाहिए होता है, तो मिल्क चूँकि इसमें कैल्शियम का बहुत ज़्यादा पार्ट होता है और महिला को भी कैल्शियम की ज़रूरत होती है, तो उस समय कैल्शियम की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है। फिर क्या होता है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है, जो स्त्री या पुरुष हैं वो इस पर ध्यान नहीं देते और गंभीरता से नहीं लेते, कंप्लीट डाइट नहीं लेते, तो धीरे धीरे इसकी कमी होती जाती है। इसके कमी के जो मुख्य लक्षण हैं, इसकी जो परेशानियां हैं कमी होने पर, वो क्या हैं, इस पर आप थोड़ा सा ध्यान दें। जोड़ों में दर्द होना, जोड़ों में सूजन आना, हड्डियों का कमज़ोर होना और बहुत ज़्यादा मांसपेशियों में कमजोरी महसूस होना, इस तरह की एक समस्याएं चलती रहती हैं और धीरे धीरे ये बहुत गंभीर रूप ले लेती हैं। रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया, ये भी कैल्शियम की कमी के कारण ये बहुत ज़्यादा जब कमी हो जाती है तो हड्डियां टेढ़ी हो जाती हैं, धनुष के आकार की हो जाती हैं। इस प्रकार से ये कैल्शियम की कमी को देखा जा सकता है। तो इसके लिए क्या उपाय कर सकते हैं? एक तो उपाय ये है कि ग्रीन वेजिटेबल्स में कैल्शियम की मात्रा बहुत अधिक होती है, लेकिन कुछ पार्ट ही ग्रीन वेजिटेबल से कैल्शियम की कमी को पूरा किया जा सकता है। अब हम आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण बायोकेमिक दवाई बता रहे हैं जो कि आपके ना कि कैल्शियम लेवल को ही पूरा करेगी और आपकी जो स्वास्थ्य में बहुत ज़्यादा लाभ करेगी, शरीर के विकास में भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान देगी। तो इस दवाई का नाम है calcarea phos. Calcarea phos biochemic medicine है जो कि सिक्स एक्स, थ्री एक्स या ट्वेल्व एक्स पोटेंसी में आती है। आप चाहें तो सिक्स एक्स पोटेंसी में फोर फोर टैबलेट दिन में थ्री टाइम्स ले सकते हैं।